वैसे सरैने का जो स्वरूप है वो तो ये है कि वो खरा खोटा नहीं देखता है कोई भी उसके सामने आजाए और मैं शरनागत हूं ये सच्मुच बोल दे ये भगवान का प्रत है भगवान का सुभाव है शरनागत की रख्षा अहम्त्वा सर्वपापे भ्यो मोक्षई श्यामी माशुचहा ये है भगवान की प्रतिक्याश शरनागत को भगवान की शरन होने में कोई संदेह नहीं करना चाहिए और अपने बारे में देखना चाहिए कि हमने कोई खोटली दवाके तो नहीं रख्थी है न धर्मनिष्ठोस्मी न चात्मवेदी न भक्तिमास्त्वच्चरनारविंदे अकिंचनोनन निगति शरन्या त्वत्पाद मूलं शरनं प्रपद्धी मैं धर्मनिष्ठ ननी नहीं यह अपने बल से सब कुश्प्राप्त कर सकें न चात्मवेदी मैं आत्मज्यानी भी नहीं हूँ कि मेरे मुक्ति हो जाएगी न भक्तिमास्त्वच्चरनारविंदे आपके चरण कमल में भक्ति भी मेरी नहीं है तक तुम्हारी दिशेष्टः क्या है कहमारी दिशेष्टा ये है यकिन चनाऀ्स हमारे पास कुछ भी क्षबी नहीं न धर्ति है न Chandi है न सोना है न बस्तु है न स्थान है अकिंचना किमिती प्रष्टुम जोग्दय जोग्यम धानम जैस्य नास्ति सा अकिंचना ये कोटली में क्या बाद रखता है वाई बैंक बैलेंस कितना है ना राएंग आसन के नीचे कितना दबा रखता है बाबा जी तो कमंदलों में क्या रख छोड़ा है ये पूछने लाइक जिसके पास कुछ नहीं है अकिंचना और अनन्य गतिक है तो बेते का भरोसा है बाब का भरोसा है समाज का भरोसा है अपने रिष्टेदार नातेदार का भरोसा है तो नाराएंग शरनाजत को ये देखना है कि हम किसी बस्तू या प्यक्ति वो चाहे देवता हो दानी हो वो भी क्यों हो या दूसरे का भरोसा तो नहीं है और कुछ अपने पास रखता हुआ तो नहीं है तो जो अकिंचन और अनन्य गति होता है उसकी शरनागति पूर्ण हो जाते है और जो महराज कुछ दबा के रखता है तो समय पर ये चीज हमारे काम आवेगी हमारे पास कुछ नहीं रहेगा तो हमारे चेले कमा के ले आवेंगे नहीं बेटे नातीप होते संगीश आते ही समाज तो जिसकी पास अपना कुछ नहीं है और किसी दूसरे का भरोसा भी नहीं है वो शरनागत होता है और भगवान के शरन होने में तो किसी प्रकार का संद्धिय ही नहीं है यो तो सर्वता करुणा वरुनाले है और सब का मंगल करता है और शरनागत